हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग, राधे राधे। कैसे हैं आप सभी? I hope आप सब अच्छे होंगे। गुरु पूर्णिमा की आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएं। दोस्तों आज हम आपको बताने वाले हैं कि सावन के सोमवार व्रत में आपको क्या खाना चाहिए, क्या नहीं खाना चाहिए, कौन से ऐसे नियम हैं जिनका आपको पालन करना चाहिए। सोमवार व्रत में बहुत सारी ऐसी बातें होती हैं जिनका आपको ध्यान रखना चाहिए अगर आप सोमवार का व्रत करते हैं तो। हिंदू धर्म में सावन के महीने का बहुत ही बड़ा महत्व होता है। भगवान शिव को ये महीना समर्पित है। भगवान भोलेनाथ की पूजा आराधना करने से भक्तों की मनोकामना पूर्ण होती है। बहुत सारे लोग कांवड़ यात्रा पर जाते हैं, बहुत सारे लोग घर में ही भगवान भोलेनाथ की आराधना करते हैं। पूरे महीने भगवान भोलेनाथ की पूजा आराधना करने से मनोकामनाएं पूरी होती हैं। सावन में पड़ने वाले सभी सोमवार का खास महत्व होता है। ऐसी मान्यता है कि सावन सोमवार का व्रत करने से कुंवारी लड़कियों को मनचाहा वर भी मिलता है। ऐसे में इस सोमवार व्रत को लेकर कुछ लोगों को इन बातों का भी विशेष ध्यान रखना चाहिए। सावन का महीना भोलेनाथ की आराधना के लिए सबसे उत्तम है। ऐसे में इस माह में सोमवार का महत्व भी बढ़ जाता है। सावन सोमवार के व्रत में भक्त को पूरे दिन फलाहार रहना चाहिए। मौसमी फल जैसे केला, सेब और आम आप खा सकते हैं। कच्चा नारियल, दूध, दही, छाछ और लस्सी भी फलाहार में शामिल हैं। आप इनका सेवन भी कर सकते हैं। व्रत खोलने के लिए लौकी या कद्दू की सब्जी खा सकते हैं। व्रत खोलने के लिए साबूदाने की खिचड़ी या खीर भी आप खा सकते हैं। व्रत में सिर्फ सेंधा नमक का ही इस्तेमाल किया जाता है। उबले हुए आलू, आलू की टिक्की या हलवा भी फलाहार में रख सकते हैं। सावन के महीने में तामसिक भोजन से बिल्कुल दूर रहना चाहिए। सावन के दिन भूल कर भी तामसिक भोजन नहीं करना चाहिए। नशीली किसी भी पदार्थ का सेवन नहीं करना चाहिए। हरी सब्जियों का सेवन नहीं करना चाहिए। व्रत में बैंगन और परवल भी अच्छा नहीं माना जाता है, इसलिए आप बैंगन और परवल का बिल्कुल भी त्याग करें। इसको व्रत में बिल्कुल ना खाएं। व्रत में ज़्यादा मसाले और बेसन की चीज़ों का सेवन नहीं करना चाहिए। बेसन तो वैसे अन्न में आता है, तो बेसन का भी आप सेवन ना करें। मसालों का भी आप सेवन ना करें। मसाले बहुत हार्ड होते हैं। अगर आप मसालों का सेवन करेंगे तो इससे आपको एसिडिटी, गैस या पेट भी खराब हो सकता है, तो इसलिए ज़्यादा मसालों का सेवन ना करें। सिर्फ हरी मिर्च, सेंधा नमक का ही सेवन करें। इसके अलावा आप कोई भी मसाले ना डालें। वैसे मेरी तो यही सलाह है कि अगर आप सावन सोमवार व्रत रखते हैं तो सिर्फ फल ही खाइए। फल खाने से आपकी सेहत भी अच्छी रहेगी और आपका व्रत भी पूर्ण होगा। भगवान भोलेनाथ आप सभी की मनोकामनाएं पूरी करें। I hope video आपको पसंद आई होगी। आपको समझ आ गया होगा कि सावन सोमवार व्रत में कौन सी चीज़ें खानी चाहिए, कौन सी चीज़ें नहीं खानी चाहिए। दोस्तों वीडियो को पूरा वॉच करने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।